Hello, good morning all of you. सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs। साथियों, आज 20 मई 2020 वार बुधवार के Current Affairs की हम बात करते हैं। और साथियों, रोजाना की तरह आज का Current Affairs शुरू करने से पहले हम बात करते हैं हमारा लास्ट डे का क्वेश्चन ऑफ द डे की। लास्ट डे जो हमने क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा था वो क्या था कि निम्न में से किस उपलब्धि के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 16 मई को अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट मनाया जाता है। ऑप्शन ए बिजली का आविष्कार, ऑप्शन बी बल्ब का आविष्कार, ऑप्शन सी पहला सफल लेजर ऑपरेशन और ऑप्शन डी एक्सोप्लेनेट्स की खोज। तो साथियों मेरे, इस क्वेश्चन का आंसर हमने Comment box में डालने के लिए बोला था, पर हमें अफसोस होता है कि अभी तक हमें एक भी कमेंट नहीं मिला है। साथियों, video पूरा देखें, कंटेंट बहुत अच्छा है, इससे बेटर कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा मेरे प्लेटफॉर्म पर कंटेंट। मैं विवेक कुमार क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, क्वांटिटी की बात नहीं करता, क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। साथियों, प्रत्येक वर्ष 16 मई को अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस मनाया जाता है और यह अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? ऑप्शन सी राइट आंसर है, पहला सफल लेजर ऑपरेशन के उपलक्ष्य में। कौन सी उपलब्धि मिली थी? पहला सफल लेजर ऑपरेशन की उपलब्धि। ऑप्शन सी राइट आंसर, पहला सफल लेजर ऑपरेशन। साथियों, बात करते हैं इसके बारे में कि किसने इस प्रयोग को किया था, यह उपलब्धि किसको मिली थी। तो इसकी बात की जाए तो एक भौतिक शास्त्री और इंजीनियर थे थियोडोर मेमन, उनके द्वारा लेजर के पहले सफल लेजर ऑपरेशन की सालगिरह के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 16 मई को यह दिवस मनाया जाता है। यानी कि यह महानुभाव है थियोडोर मेमन, जो कि एक भौतिक शास्त्री यानी कि फिजिक्स्ट और इंजीनियर हैं। इन्होंने 16 मई को यानी कि 16 मई कब? 16 मई 1960 में सफल लेजर ऑपरेशन किया था और इसी के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 16 मई को अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट मनाया जाता है। साथियों, मोटिवेशनल क्वोट्स की बात की जाए तो कितना भी पकड़ो फिसलता जरूर है, ये वक्त है साहब बदलता जरूर है। एक ना एक दिन मेरा भी बदलेगा, आपका भी बदलेगा। तो आइए मेरे साथ इस वक्त बदलने के साथ ही और इसी इंस्पायरेशन के साथ शुरू करते हैं आज का Current Affairs GK क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। क्वेश्चन संख्या फर्स्ट क्या है? निम्नलिखित में से एक किस बैंक ने गोल्ड लोन से जुड़ा एक विशेष व्यवसाय शुरू किया है? Option A Allahabad bank, option B Canara bank, option C Axis bank और ऑप्शन डी आंध्रा बैंक।
मेरे प्यारे साथियों, अभी हाल ही में गोल्ड लोन से जुड़ा एक विशेष व्यवसाय केनरा बैंक ने शुरू किया है। Option B right answer, Canara bank. तो केनरा बैंक ने गोल्ड लोन से जुड़ा, यानी कि गोल्ड लोन, सोने के लोन से जुड़ा एक व्यवसाय शुरू किया है। बात की जाए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि इसमें क्या था इंपॉर्टेंट, तो इस गोल्ड लोन व्यवसाय को कोविड उन्नीस महामारी के कारण अपने ग्राहकों की वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए शुरू किया गया है। केनरा बैंक ने 30 जून 2020 तक सात पॉइंट पिचासी प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराने के लिए गोल्ड लोन अभियान शुरू किया है। इस विशेष गोल्ड लोन उत्पादों को ग्राहकों द्वारा सामना की जाने वाली चुनौतियों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है। साथियों, इस समय कोरोना वायरस महामारी चल रही है, जगह जगह लॉकडाउन चल रहा है, रेड ग्रीन ऑरेंज जोन में देश बटा हुआ है। इस कंडीशन में बहुत सारी हमारे पास चुनौतियां हैं, सामने चुनौतियां दिख रही है। उन चुनौतियों को ध्यान में रखते हुए इस गोल्ड लोन को डिजाइन किया है केनरा बैंक ने। और इस लोन का जो इस्तेमाल है इसका विभिन्न उद्देश्य जैसे कृषि से संबंधित गतिविधियों के लिए खर्च, व्यावसायिक ज़रूरतें, स्वास्थ्य आपात स्थिति और व्यक्तिगत ज़रूरतें आदि के लिए किया जा सकता है। बात करते हैं दोस्तों केनरा बैंक की। केनरा बैंक की बात की जाए तो केनरा बैंक जो है इसका मुख्यालय है कर्नाटक के बेंगलुरु में है। केनरा बैंक के वर्तमान अध्यक्ष टी एन मनोहरन है और इसके एमडी और सीईओ यानी कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है, एल वी प्रभाकर है। और ये हमारा केनरा बैंक का लोगो है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, निम्नलिखित में से किसने रियल एस्टेट निकाय national real estate development council यानी कि N A R E D C O के नए महानिदेशक डी जी का पदभार ग्रहण किया है? Option A Amitabh Thakur, option B Ashwini Kumar, option C Rajesh Goyal और ऑप्शन डी राज कपूर। तो साथियों, अभी हाल ही में national real estate development council के महानिदेशक डीजी का पदभार किसने ग्रहण किया? राजेश गोयल ने। ये महानुभाव है Rajesh Goyal, option C right answer है राजेश गोयल। साथियों, राजेश गोयल इससे पहले हिंदुस्तान प्रीफेब लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यरत थे। और राजेश गोयल को आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के तहत अग्रणी सार्वजनिक उपक्रमों में लगभग सैंतीस वर्ष का विशेष अनुभव है। साथियों, बात करते हैं N A R E D C O यानी कि national real estate development council की।
National real estate development council, जो कि लोन के मामले में यानी under the patronage of ministry of housing and urban poverty alleviation government of India, Bharat सरकार के अंडर ये आता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, जो कि घरों के लिए ये लोन उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, किस स्थान पर landing craft utility ship I N L C U L fifty seven को भारतीय नौसेना में कमीशन किया गया है? Option A Tiruchirappalli, option B Kandla, option C Kalpakkam, option D Port Blair. साथियों अभी हाल ही में लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी शिप यानी कि I N L C U L fifty seven को पोर्ट ब्लेयर में भारतीय नौसेना में कमीशन किया गया है। ऑप्शन डी राइट आंसर है पोर्ट ब्लेयर। और यह I N L C U L fifty seven का एल सी यू मार्का का फोर्थ श्रेणी का सातवां युद्धपोत है। बात करते हैं I N L C U L fifty seven की, तो यह जो युद्धपोत है इसका निर्माण Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited G R S E द्वारा किया गया है। इस युद्धपोत का जो मुख्य कार्य क्या है, मुख्य कार्य ट्रांसपोर्ट और मुख्य युद्ध टैंकों की तैनाती करना, सशस्त्र वाहन सेना और जहाज से बेस तक उपकरण लाना और ले जाना है। एल सी यू मार्क फोर्थ श्रेणी का पहला ही जो युद्धपोत था जिसका नाम था I N L C U L fifty one को मार्च 2017 में भारतीय नौसेना में कमीशन किया गया था। और ये कौन सा है, एल फिफ्टी सेवन। और साथियों नौसेना स्टाफ के प्रमुख कौन है, admiral Karambir Singh. Next question संख्या चार, निम्न में से किस राज्य सरकार द्वारा राज्य में पैदल चल रहे प्रवासी मजदूरों के लिए चरण पादुका नामक अभियान शुरू किया गया है? Option A Madhya Pradesh, option B Rajasthan, option C Paschim Bengal और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो साथियों चरण पादुका नामक जो अभियान शुरू किया है वो किया है मध्य प्रदेश ने। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल है लालजी टंडन। साथियों ये चरण पादुका जो अभियान है, इस अभियान के अंतर्गत यदि कोई नंगे पांव जा रहे मजदूरों को जूते और चप्पल दिए जाएंगे ताकि उनके दर्द को कुछ कम किया जा सके। और ये मजदूर कौन से? ये अपने प्रवासी मजदूर हैं जो कि एक राज्य से दूसरे राज्य की ओर जा रहे हैं। और इस अभियान को इंदौर के राऊ पुलिस स्टेशन से शुरू होकर मध्य प्रदेश राज्य के अधिकांश स्थानों पर पुलिस द्वारा चलाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, निम्न में से किस देश की प्रसिद्ध football league Bundesliga Covid nineteen lockdown के बाद दोबारा शुरू होने वाली दुनिया की पहली प्रमुख खेल स्पर्धा बन गई है?
Option A Germany, option B France, option C Italy और ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। तो साथियों, बुंदेसलीगा जो टीम है वो है जर्मनी की। Option A right answer, Germany की प्रसिद्ध फुटबॉल टीम है बुंदेसलीगा। और बुंदेसलीगा खेल स्पर्धा को दर्शकों के बगैर ही खेला गया है, जबकि इस स्टेडियम जो स्टेडियम था उसमें अस्सी हजार दर्शकों की जगह थी। लीग के दौरान सप्ताह में दो बार खिलाड़ियों का परीक्षण किया जा रहा है। टूर्नामेंट में भाग लेने वाले टीमों को क्वारंटाइन रखा गया है। सोशल डिस्टेंसिंग का विशेष ध्यान रखा गया है और टीमों ने अलग-अलग समय पर मैदान में प्रवेश किया और मैच के दौरान अतिरिक्त खिलाड़ी दूरी बनाकर बैठे, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन पूरी तरह किया है। बात करते हैं बुंदेसलीगा की। साथ ही बुंदेसलीगा की बात की जाए तो ये बुंदेसलीगा जो है इसका अर्थ क्या होता है? फेडरल लीग, यानी कि संघीय लीग। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? शुरुआत हुई थी वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में। और बुंदेसलीगा जो है, बुंदेसलीगा बुंदेसलीगा जर्मनी की प्रमुख फुटबॉल लीग है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छः, दिग्गज लेखक और नाटककार रत्नाकर मतकरी का कोविड उन्नीस संक्रमण के कारण निधन हो गया है। वह किस भाषा से संबंधित है? Option A Bengali, option B Marathi, option C Rajasthani और ऑप्शन डी फारसी। तो साथियों, दिग्गज लेखक और नाटककार रत्नाकर मतकरी मराठी भाषा से संबंधित है, मराठी भाषा के कलाकार है। तो option B right answer Marathi भाषा के। और इन्हें भूतपूर्व राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam, missile man doctor A P J Abdul Kalam द्वारा भी सम्मानित किया जा चुका है। बात करते हैं रत्नाकर मतकरी के बारे में। तो साथियों, रत्नाकर मतकरी की बात की जाए तो रत्नाकर मतकरी को मराठी में बच्चों के नाटक शुरू करने का अग्रणी माना जाता था। रत्नाकर मतकरी के उपन्यास ने मराठी साहित्य की दुनिया को नाटकों, लघु कथाओं जैसे विभिन्न रूपों में अपार योगदान दिया है और मतकरी को कई पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा उनकी फिल्म इन्वेस्टमेंट ने सर्वश्रेष्ठ मराठी फीचर फिल्म के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता था। और इसके अलावा भी मतकरी ने संगीत नाटक अकादमी और साहित्य अकादमी द्वारा विभिन्न पुरस्कार जीते और सम्मानित किए गए कलाकारों के चुनिंदा पैनल में भी ये शामिल हुए थे। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन संख्या सात की। तो निम्नलिखित में से किसने प्रवासी श्रमिकों को श्रद्धांजलि देने के उद्देश्य से एक विशेष डाक कवर जारी किया है? ऑप्शन ए भारतीय डाक सेवा ने, ऑप्शन बी भारतीय रेल डाक सेवा ने, ऑप्शन सी नीति आयोग ने और ऑप्शन डी केंद्र सरकार ने। तो साथियों, प्रवासी श्रमिकों को श्रद्धांजलि देने के उद्देश्य से विशेष डाक कवर शुरू किया है भारतीय डाक सेवा यानी कि इंडियन पोस्ट ने। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका, भारतीय डाक सेवा।
जो ये ऐतिहासिक कवर है इसको ऐतिहासिक मुंबई के जीपीओ भवन में के बेंटिनेलियल हॉल में हुए कार्यक्रम के दौरान जारी किए गए विशेष पोस्टल कवर को जारी करने के लिए विभिन्न क्षेत्रों में पांच प्रवासी श्रमिकों को बुलाया। पांच जो प्रवासी श्रमिक थे उन पांच प्रवासी श्रमिकों में दो श्रमिक निर्माण क्षेत्र से, एक टैक्सी चालक, एक आभूषण कारीगर और एक दर्जी था। और उनके सामने उनके स-, के योगदान को सम्मानित करने के लिए एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, क्योंकि हर प्रवासी श्रमिक शहर का निर्माण करने का एक अभिन्न हिस्सा है। ऑप्शन ए राइट आंसर, भारतीय डाक सेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, कोविड उन्नीस महामारी पर विश्व स्वास्थ्य सभा यानी कि वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का कौन सा सत्र वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित किया गया है? ऑप्शन ए सत्तरवा, ऑप्शन बी तिहत्तरवा, ऑप्शन सी छिहत्तरवा और ऑप्शन डी अस्सीवा। तो साथियों, कोविड उन्नीस महामारी पर विश्व स्वास्थ्य सभा वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का तिहत्तर यानी कि तिहत्तरवां सम्मेलन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा आयोजित किया गया है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है तिहत्तर, seventy third world health assembly 2020। साथियों, इस स्वास्थ्य सभा के तिहत्तरवें सत्र में डब्ल्यू एच ओ के सभी यानी कि W H O world health organisation के सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधिमंडलों ने हिस्सा लिया तथा जिसमें कार्यकारी बोर्ड द्वारा तैयार किए गए एक विशिष्ट स्वास्थ्य एजेंडे पर ध्यान केंद्रित किया गया। भारत की तरफ से बात की जाए तो भारत की तरफ से इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में भारत का प्रतिनिधित्व केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने किया था और उन्होंने कोविड उन्नीस प्रबंधन की ओर से भारत सरकार द्वारा उठाए गए समयबद्ध, वर्गीकृत और सक्रिय कदमों पर प्रकाश डाला। साथियों, बात करते हैं विश्व स्वास्थ्य सभा यानी कि वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की। तो विश्व स्वास्थ्य सभा डब्ल्यू एच ओ की निर्माण लेने वाली संस्था है। डब्ल्यू एच ओ मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन। और विश्व स्वास्थ्य सभा संगठन की नीतियों को निर्धारित महानिदेशक नियुक्त, वित्तीय नीतियों की निगरानी करने और प्रस्तावित कार्यक्रम, बजट की समीक्षा और अनुमोदन के लिए जिम्मेदार है। और यह सत्र प्रतिवर्ष स्विट्जरलैंड के जिनेवा में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म पर बचत खाता खोलने वाले ग्राहकों के लिए video know your customer KYC की सुविधा शुरू करने वाला भारत का पहला बैंक बन गया है? Option A Kotak Mahindra bank, option B HDFC bank, option C Canara bank और ऑप्शन डी आईसीआईसीआई बैंक। और साथियों, पहला बैंक कौन सा बना है जो कि डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म पर बचत खा-, खाता खोल रहा है? Kotak Mahindra bank. Option A right answer, Kotak Mahindra bank.
और कोटक महिंद्रा बैंक कोटक 811 बैंक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म पर बचत खाता खोलने वाला पहला बैंक बन गया है। वर्तमान में यह पहल कोटक महिंद्रा बैंक के बचत खातों के लिए पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर की गई है। इसमें जो भी दस्तावेज है उनका सत्यापन किससे किया जाएगा? ऑनलाइन किया जाएगा या वीडियो कॉल के माध्यम से किया जाएगा। और इसमें जो विकल्प पेश किया है वह आरबीआई के अनुसार पेश किया गया है, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अनुसार पेश किया गया है। बात करते हैं कोटक महिंद्रा बैंक की, तो कोटक महिंद्रा बैंक जिसकी स्थापना वर्ष 2003 में स्थापना वर्ष 2003 में और इस, हुई थी और इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में है। कोटक महिंद्रा बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ कौन है? उदय कोटक। और सबसे शानदार चीज इसकी टैगलाइन क्या है? Let's make money simple. Let's make money simple Kotak Mahindra bank की टैगलाइन है। नेक्स्ट और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10 की आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज में स्वचालित मार्ग के तहत रक्षा निर्माण में एफडीआई सीमा की प्रस्तावित सीमा क्या है? ऑप्शन ए 50%, ऑप्शन बी 56%, ऑप्शन सी 68% और ऑप्शन डी 74%। तो साथियों, वित्त मंत्री द्वारा घोषित, वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण द्वारा घोषित प्रोत्साहन उपायों में से अपनी एक मेक इन इंडिया पहल के तहत रक्षा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए अब स्वचालित मार्ग के तहत रक्षा निर्माण में एफडीआई सीमा यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा पहले थी उनचास प्रतिशत, बढ़ाकर कर दिया चौहत्तर प्रतिशत। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका, चौहत्तर प्रतिशत। और इसके अलावा वित्त मंत्री ने यह भी घोषणा की है कि सरकार उन हथियारों और प्लेटफॉर्म की एक सूची को अधिसूचित करेगी जिन्हें आयात, आयात नहीं किया जाएगा और केवल घरेलू उद्योग से खरीदा जाएगा। साथियों, ये था आज का हमारा Current Affairs जीके। और अब हम बात करते हैं आज के क्वेश्चंस ऑफ द डे की। साथियों, आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्नलिखित में से केंद्र सरकार ने किस योजना के तहत समुद्री और अंतर्देशीय मत्स्य पालन के विकास के लिए 20,000 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना और ऑप्शन डी प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना।
और इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको Comment box में देना है या मॉर्निंग सवा पाँच बजे हमारा लाइव चलता है video तो तब भी दे सकते हैं। मैं आपके साथ चैट बॉक्स में उपस्थित रहूँगा, आपके सभी सवालों का जवाब दूंगा। आइए मेरे साथ मिलते हैं सुबह सवा पाँच बजे डेली हमारे इस अपने YouTube Channel पर। आज का हमारा video अभी चल रहा है तो आप देखिए और नेक्स्ट सवा पाँच बजे डेली ज़रूर देखिए। साथियों, video अच्छा लगा हो और कंटेंट आपको पसंद आया हो तो लाइक बटन को दबा दीजिए और साथ ही साथ कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपका कमेंट ही हमें बहुत कुछ सिखाएगा। इस video का PDF डाउनलोड करें, PDF डाउनलोड करने का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके साथ ही हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन घंटा ज़रूर दबाएं। यहाँ से आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटा को दबाइए, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। साथियों, कोविड उन्नीस महामारी चल रही है, पूरे देश में लॉकडाउन खुल चुका है, रेड जोन्स में कुछ सावधानियां बरती जा रही है, लेकिन आपको अपनी तरफ से सावधानियां रखनी है। तो इसलिए घर से कम से कम बाहर निकलें, कोविड उन्नीस के दिशा निर्देशों का पालन करें। Thank you so much, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।